Hey friends, welcome back to Parcham. I am Richa और आज की क्लास है खास तौर पे मध्य प्रदेश के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि आप लोग बहुत लंबे समय से डिमांड कर रहे हैं मैम मध्य प्रदेश का मैप याद करवा दीजिए। जब से I think मैंने यूपी Bihar का state map लर्न करवाया, फिर जे एंड के किया, फिर पंजाब किया, आप लोगों की डिमांड आ रही थी। तो आज हम पढ़ने वाले हैं map of Madhya Pradesh mnemonic technique से, जैसे कि हम याद करते हैं, जिसको आप आम भाषा में मेमोरी टेक्निक बोलते हो, पर अब मैं चाहती हूँ आप निमोनिक वर्ड सीख लो, ठीक है। सो Mnemonic Technique की मदद से आज का पूरा मैप हम याद करेंगे और इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आप ये कंप्लीट जो आपको मैप दिख रहा है मध्य प्रदेश का अभी खाली है, इसको फिल आप मेरे साथ साथ करेंगे वीडियो के एंड में, और आपने कितना परसेंटेज सही आंसर किया वो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे, ठीक है। और अगर आपको लगा कि आपने 50% से ज़्यादा स्कोर किया है तो खुद को अच्छी खासी तालियां भी देंगे, बिकॉज पहली बार में अगर आपको 52 districts याद हो जाएं तो बहुत बड़ी बात है। नाउ मैंने 52 बोला, क्या 55 districts हैं? हाँ, लास्ट के जो तीन District हैं उन पे बिल पास हो चुका है, लेकिन अभी अनाउंस नहीं हुई है ऑफिशियली कि ये कब District के तौर पे एग्जिस्टेंस में आएंगी। बिल पास हो चुका है, बिल्कुल हो चुका है, ठीक है। तो आज हम याद करेंगे 52 districts, 10 डिवीजन यानी कि 10 प्रमंडल में बावन जिले जो हैं वो आज हम याद करेंगे। और कैसे करेंगे, क्या क्या तरीके होंगे, चलो वो सब देखते हैं। तो शुरू करते हैं आज की class, let's go. Okay, so ये है डिटेल में Map of Madhya Pradesh. आगे बढ़े उससे पहले यहाँ पे दो पॉइंट्स लिखे गए हैं, आप देख सकते होंगे। पहला है फॉर्मेशन डे। मध्य प्रदेश का फॉर्मेशन डे क्या है, सवाल है आपके लिए पहला, जल्दी से कमेंट करके बताइए। फॉर्मेशन डे ऑफ मध्य प्रदेश यानी कि स्थापना दिवस मध्य प्रदेश का कौन सा है, कब मनाया जाता है। दूसरा आता है एमपी कितने स्टेट्स के साथ बाउंड्री शेयर करता है, तो वो हम फटाफट से देख लेते हैं। मध्य प्रदेश का नक्शा आपको दिख रहा है, पांच राज्य ऐसे हैं, फाइव स्टेट्स ऐसे हैं जिनके साथ में बाउंड्री शेयर करता है एमपी। यहां से शुरू करें, अगर यूपी आ गया, फिर छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात। गुजरात के साथ में सिर्फ दो District हैं जो बाउंड्री शेयर करते हैं, अभी हम पढ़ेंगे झाबुआ और अलीराजपुर है, फिर राजस्थान। तो पांच राज्य ऐसे हैं, यूपी, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, गुजरात और राजस्थान, जो स्टेट बाउंड्री शेयर कर रहे हैं, ठीक है। आप में से हो सकता है कुछ बच्चों के दिमाग में एक डाउट हो, वो मैं यहीं क्लियर कर दूं, उसके बाद आगे चलेंगे। डाउट ये हो सकता है कि मैम कौन पूछता है एग्जाम में ये कि बताइए अशोकनगर कहाँ है, मंडला कहाँ है, रायसेन कहाँ है, कौन पूछता है ये? कोई नहीं पूछता, कोई भी नहीं पूछता। कौन पूछता है कि बताइए वर्ल्ड मैप पे बेलारूस कहाँ है, कोसोवो कहाँ है, जॉर्डन कहाँ है, कोई पूछता है? नहीं पूछता। आप एटलस क्यों पढ़ते हैं? एटलस आप इसलिए नहीं पढ़ते कि एटलस में से क्वेश्चन पूछा जाएगा, एटलस आप इसलिए पढ़ते हैं कि जिन चीज़ों के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाएगा उनको याद करने में एटलस हेल्प करती है। अगर आपने बेलग्रेड के बारे में कोई चीज़ पढ़ी है, अगर आपने म्यांमार के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन पढ़ी है और आपको मैप में उनकी लोकेशन पता है, तो चीज़ें असिमिलेट करना यानी दिमाग में स्टोर करना ईजी हो जाता है, राइट। इतना तो मानते हैं कि एटलस या मैप हमारे सामने हो तो चीज़ें समझना ईजी हो जाता है, याद करना ईजी हो जाता है। लेकिन कैसा रहे अगर एटलस रेफर ना करनी पड़े, मैप देखना ना पड़े, दिमाग में ही हो, कैसा रहेगा? लेकिन ये करना डिफिकल्ट होता है, अधिकतर बच्चे इसलिए इस चीज़ को छोड़ देते हैं। जैसे ही आप पढ़ो, अच्छा ठीक है, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में आपने पढ़ा कि ये पन्ना और छतरपुर District में फैला हुआ है, आपके दिमाग में फटाफट आ जाए ये पन्ना और ये छतरपुर District है और फटाफट याद हो गया। यही होगा कि आप पहले मैप देखो मध्य प्रदेश का, अच्छा ये पन्ना ये छतरपुर, ओके फिर मैं याद करूं। ग्वालियर फोर्ट के बारे में पढ़ रहे हो, आपको ऊपर पता है ग्वालियर फोर्ट है। अगर आपने पढ़ा कि सबसे नया जो District है वो है निवारी, आपको पता है यहाँ पे निवारी पड़ेगा। सबसे बड़ा District जो है वो छिंदवाड़ा है, आपको पता है साउथ में यहाँ पे छिंदवाड़ा पड़ रहा है। कितना इजी हो जाता है अगर वही सारा नक्शा आपके दिमाग में चल रहा हो और उन चीज़ों के बारे में आप पढ़ रहे हो। तो इस क्लास का सिर्फ और सिर्फ यही पर्पस है कि मैप रेफर ना करना पड़े, दिमाग में स्टोर हो जाए। एग्जाम में तो हेल्प मिलेगा ही, आपके कॉन्फिडेंस को एनहांस करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, आपके पर्सनैलिटी को एनहांस करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। कभी इंटरव्यू दे रहे हो, अपने District अपने स्टेट का पूरा नक्शा दिमाग में छपा हुआ है, अलग ही तरह से आप बात करोगे। मम्मी पापा के साथ बैठ करके बात करने का कॉन्फिडेंस आ जाएगा अगर अपने स्टेट की बातचीत चल रही है, ठीक है। तो आज की class student point of view से तो इंपॉर्टेंट है ही, अगर आप जनरली एमपी के रेसिडेंट भी हो, सिर्फ मध्य प्रदेश में रहते भी हो, तो भी आपको अपना नक्शा पता होना चाहिए और इसलिए ये क्लास मैं लेकर के आई हूँ। अब समझ में आया, पर्पज़ ये नहीं है कि इस पे से क्वेश्चन बनेगा या नहीं, पर्पज़ ये है कि जिनमें से क्वेश्चन बनेगा उसको याद करने में मैप ज़रूर हेल्प करेगा, ठीक है। क्योंकि क्वेश्चन कई बार कमेंट्स में आ जाता है, इसलिए I thought मैं यहीं पे क्लियर कर देती हूँ। अब चलते हैं without any further delay map याद करने पे। तो ये तो आपने देख लिया फाइव राज्य जिनसे सीमा लगी हुई है। अब हम आ जाते हैं रीड एंड ऑब्जर्व। यहाँ क्या लिखा हुआ है? Read and observe. Memory तेज होना या कोई भी चीज़ अच्छे से याद होना, इसके लिए बहुत ज़रूरी है आप कंसंट्रेट करके कोई भी चीज़ पढ़ें। अगर आप सुन रहे हैं तो कंसंट्रेशन से सुनें, अगर आप पढ़ रहे हैं तो कंसंट्रेशन से पढ़ें, ऑब्जर्व कर रहे हैं तो कंसंट्रेशन से देखें। वहीं से आपका first step to good memory start होता है। तो सबसे पहला काम क्या करेंगे, मैप के साथ में दोस्ती करेंगे। पता ही नहीं है कौन सी District है तो याद कैसे करेंगे, नाम तो सुन लें एक बार। मैं ये अज्यूम करके पढ़ा रही हूँ, आपको कुछ नहीं पता, ठीक है। चलो, सो टोटल कितने प्रमंडल या कितने Divisions हैं मध्य प्रदेश में? दस। There are ten divisions. और District अभी ऑफिशियल वेबसाइट से जो मैप लिया गया है उसमें कितने District हैं? बावन, बावन। ओके, तो आज हम उतना ही करेंगे। अब देखो हर एक कलर जो आपको दिख रहा है वो एक प्रमंडल के लिए है। जैसे कि ये जो पिंक आपको कलर ऊपर ये दिख रहा है, ये पहला प्रमंडल आता है और ये है चंबल डिवीजन। कौन सा डिवीजन है ये? चंबल डिवीजन। अब चंबल नाम का कोई District नहीं है, लेकिन ये चंबल डिवीजन है क्योंकि यहाँ से चंबल नदी जाती है, ठीक है। तो चंबल डिवीजन। अब इसमें कौन कौन से District आ गए? श्योपुर, मुरैना, भिंड, ठीक है। फिर अब देखो ये जो आपको ग्रीन ग्रीन कलर का दिख रहा है ये है दूसरा डिवीजन और इसका नाम है ग्वालियर डिवीजन। कौन सा डिवीजन? ग्वालियर डिवीजन। कौन कौन से District है जल्दी से पढ़ लेते हैं। ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, गुना। जब मैं याद कराऊंगी जूम कर लेंगे, डोंट वरी, अभी सिर्फ देखते चलिए। कॉम्पोजिट इमेज अभी आपके सामने है। तो ये District हो गए ग्वालियर डिवीजन के। अब नीचे आ जाइए, ये रहा हमारा कैपिटल, मध्य प्रदेश का कैपिटल क्या है? भोपाल। मैम कैसे बच्चों वाले सवाल करते हो, मैं तो करूंगी क्योंकि मैं अज्यूम कर रही हूँ आपको कुछ नहीं पता है। सो ये है भोपाल। अब भोपाल डिवीजन में कौन कौन से District आते हैं? ये पूरा भोपाल डिवीजन है, ठीक है, ये रहा। सो भोपाल में आता है राजगढ़, विदिशा, रायसेन और सीहोर, ठीक है। अब उसके नीचे आ जाओ, ये ब्लू कलर में जो आपको दिख रहा है ये है नर्मदापुरम डिवीजन। कौन सा? नर्मदापुरम, नर्मदापुरम। और इसमें कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट्स आ रहे हैं? इसमें आ जाता है होशंगाबाद, जिसे नर्मदापुरम भी बोलते हैं, बैतूल और हरदा, ठीक है। ये चार डिवीजन सीधे सीधे हो गए। उसके बाद अब थोड़ा हम ईस्ट की साइड चलते हैं। तो यहाँ पे देखो, यहाँ से शुरू करते हैं। ये जो आपको दिख रहा है सी ग्रीन से कलर में चार District, ये है रेवा, रेवा, रेवा डिवीजन या प्रमंडल, ओके। और इसमें कौन कौन से District आते हैं? रेवा, सीधी, सतना और सिंगरौली, ठीक है। उसके नीचे आ जाओ, ये जो पर्पल कलर में आपको दिख रहा है ये है शहडोल डिवीजन, शहडोल। और इसमें आते हैं अनूपपुर, शहडोल और उमरिया डिस्ट्रिक्ट्स, तीन District आते हैं। कुछ नहीं याद करना अभी, सिर्फ रीड करवा रही हूँ, ध्यान से ऑब्जर्व करो, पढ़ते चलो, सब कुछ याद होगा, ओके, सब कुछ याद होगा। फिर आ, ये जो येलो येलो कलर का आपको दिख रहा है ये देख लो, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सियोनी, बालाघाट, मंडला और डिंडोरी। और ये कौन सा डिवीजन है? ये है Jabalpur division. Very good, Jabalpur division. और अभी आपके जो बर्निंग इश्यूज ले रही है ना पूजा जैन मैम, वो भी जबलपुर को बिलोंग करती हैं, ठीक है। चलिए फिर ये जो ऊपर रेड कलर में दिख रहा है ये डिवीजन कौन सा है? सागर। कौन सा डिवीजन है? सागर डिवीजन। कौन कौन से District इसमें आ जाते हैं जल्दी से देख लेते हैं। तो यहाँ से शुरू करते हैं, पन्ना, दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़ और ये सबसे नया District जो 2018 में शायद if I am not wrong announce हुआ था, निवाड़ी, ठीक है, निवाड़ी। तो ये यहाँ तक के District Divisions हो गए सारे। अब हम आते हैं वेस्ट साइड में। तो यहाँ देख लीजिए, ये जो डार्क ब्लू कलर में आपको पूरा डिवीजन दिख रहा है ये है उज्जैन, महाकाल, जय महाकाल वाला है ना। तो नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, आगर मालवा, शाजापुर, देवास, ये सब उज्जैन डिवीजन में आते हैं। और लास्ट में आ जाता है इंदौर डिवीजन, ये जो पिंक पिंक आपको दिख रहा है इंदौर डिवीजन। कौन कौन से District हैं? झाबुआ, अलीराजपुर, धार, इंदौर, बड़वानी, खरगोन, खंडवा, बुरहानपुर। तो ये हमने 52 District सिर्फ पढ़े हैं अभी, सिर्फ पढ़े हैं अभी। अब जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे थे उनके लिए तो ये आईज से भी कैचिंग हो गया, सुनने में भी कैचिंग हो गया। अब हिंदी मीडियम वाले जो बच्चे हैं ना उनको यहाँ पे थोड़ी प्रॉब्लम आई होगी। तो फटाफट से एक बार हिंदी में देख लेते हैं। टाइम वेस्ट नहीं हो रहा है, do not think time waste हो रहा है। जितनी बार नज़रों से निकालोगे, एक दो बार रीड करोगे, चीज़ें और स्ट्रांगली अडहियर होंगी, यानी चिपकेंगी दिमाग में, ठीक है। फटाफट फटाफट पढ़ूंगी, देखते चलिएगा। बाय द टाइम बीइंग आप क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। टोटल District कितनी है, मैंने ही बता दिया आंसर। न्यूएस्ट District कौन सी है, ये भी मैंने बता दिया आंसर। लार्जेस्ट District कौन सी है, ये भी मैंने आंसर बता दिया, कोई बात नहीं। टोटल District है 52। चलो ये बताओ कौन सी वो तीन नई District हैं जो आपसे शुरू में भी पूछा था, जो बिल पास हो गया है और बनेंगी फ्यूचर में। न्यूएस्ट District, सबसे नई District कौन सी है, निवारी है, वेरी गुड। और यही सबसे छोटी District भी है, स्मॉलेस्ट भी यही है। लार्जेस्ट District कौन सी है, छिंदवाड़ा है, ठीक है। सारे आंसर तो मैंने दे दिए, चलो जल्दी से देख लो। अब यहाँ पे कुछ जगहों पे ना अशुद्ध लिखा हुआ है, गलत लिखा हुआ है, जैसे शिवपुर नहीं है, ये श्योपुर है, श्योपुर, हम्म, श्योपुर, मुरैना, भिंड, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर, गुना, ठीक है। नीचे आ जाओ, भोपाल, राजगढ़, विदिशा, रायसेन, सीहोर। उससे नीचे आ जाओ, होशंगाबाद, छिंदवाड़ा, बैतूल, ठीक है। और ये डिवीजन भी आते जा रहे हैं। फिर इस साइड आ जाओ, रेवा, सीधी, सतना, सिंगरौली। नीचे आ जाओ, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया। इधर आ जाओ, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा मैंने इसके साथ गलत पढ़ दिया, कोई बात नहीं, मैं डिवीजन के हिसाब से चल रही थी। होशंगाबाद, बैतूल, हरदा था, यहाँ आ जाओ इधर, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सियोनी, बालाघाट, मंडला, डिंडोरी। मैं डिवीजन टू डिवीजन पढ़ रही हूँ इसलिए छिंदवाड़ा नर्मदापुरम डिवीजन में नहीं आता, छिंदवाड़ा आता है जबलपुर डिवीजन में। इधर आ जाइए फिर, ये नीमूच नहीं है, नीमच बोलते हैं इसको, नीमच, नीमच, मंदसौर, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, आगर मालवा, शाजापुर, देवास, देवास कई जगह पे स्पेलिंग मिस्टेक है हिंदी वाले में, कोई बात नहीं। फिर इधर आ जाइए, इंदौर डिवीजन जो है, झाबुआ, अलीराजपुर, धार, बड़वानी, खारग, खारगोन, खारगोन, खंडवा और ये इंदौर। तो ये हो गए सारे District हमने जो हिंदी में भी पढ़ लिए। जो जिस तरह से कंफर्टेबल है उसको वो चीज़ दिखनी चाहिए, इसलिए हिंदी मैप भी हमने इनकॉर्पोरेट कर दिया है। तो यहाँ तक की बात हो गई। अब हम क्या करेंगे, लेट्स मेमोराइज, याद करते हैं। पर लिखा हुआ कहाँ है मैम? कहीं लिखा हुआ नहीं है मैम के दिमाग में लिखा हुआ है। तो अब मैं आपको एक एक करके याद करवाती चलूंगी। देखो मैं मध्य प्रदेश को बिलोंग नहीं करती हूँ, नहीं करती हूँ ना। मध्य प्रदेश मैं आज तक आई थिंक कभी गई भी नहीं हूँ, नहीं गई हूँ। मेरे कुछ फ्रेंड्स वगैरह रहते हैं, अदरवाइज मध्य प्रदेश से एज सच कोई रिलेशन भी नहीं है। अगर मुझे मध्य प्रदेश का पूरा District Map याद हो सकता है, जबकि ना मैं बिलोंग करती हूँ, ना मुझे वहाँ के District से ज़्यादा कुछ लेना देना है पढ़ाई में भी, ना मुझे ज़्यादा डिस्कशन करना होता है, अगर मुझे भी मैप याद हो जाए तो आपको तो हो ही जाएगा। सो सेकेंड नंबर का जो पॉइंट है गुड मेमोरी के लिए, शार्प ब्रेन के लिए, वो होता है सेल्फ बिलीफ, है ना। अच्छी या बुरी मेमोरी नहीं होती है, अनट्रेंड और ट्रेंड मेमोरी होती है। अगर आपने ट्रेनिंग ले ली सही तरीके से मैप याद करने की तो आप मैप के मास्टर बन सकते हो, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं।
एक एक करके लेंगे। सबसे पहला डिवीजन हम कौन सा लेंगे? अब यहाँ पे थोड़ा सा मैप को जूम कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा पहले बताओ, ये जो पूरा मैप का इमेज दिख रहा है, इसमें कोई बर्ड जैसा इमेज देख सकते हो? इमेजिन करो, ये बर्ड का फेस हो गया, ये नेक हो गई और ये दोनों पंख हैं। दिखाओ इस तरह से कुछ, अगर ये बर्ड खड़ी हुई हो, थोड़ा सा अगर आप विजुअलाइजेशन करना चाहो तो कर सकते हो। ये हेड हो गया, ये इसकी आंख हो गई रेड कलर की, ये नेक है, ये बॉडी आ गई और ये दोनों पंख आ गए, है ना। अगर इस तरह से करेंगे और मैं आपको कहूँ इमेजिन करो ये मोरनी है, पूंछ नहीं दिख रही हमको, मोरनी है, पंख खोल के बैठी है, तो भी आप इमेजिन कर सकते हो। नहीं करना चाहो तो बर्ड तो कर ही लोगे, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इस मोरनी के हेड पे फोकस करेंगे। किस पे फोकस करेंगे? हेड पे। तो चलिए, अच्छे से आपको अब दिख रहा होगा, मैंने जूम कर दिया है। अब ये एक शी मोरनी है, शी मोरनी, मैं अभी सिर्फ ये लिख रही हूँ, ठीक है। शी से मतलब है शियोपुर, हाँ, शी से मतलब है शियोपुर। ये एक शी मोरनी है जिसको भीड़ पसंद नहीं है। मोरनियों को क्या, किसी भी बर्ड को भीड़ पसंद नहीं होती है। तो ये एक शी मोर, शी मोर है या शी मोरनी, तो क्या बोले, शी मोर है, तो मोर से हो जाएगा मोरेना। मोर से क्या हो जाएगा? मोरेना। शी से शियोपुर, ये एक मोरनी है या मोर है तो मोरेना, और इसको भीड़ पसंद नहीं है तो यहाँ आ जाएगा भिंड। मैं यहाँ लिख देती हूँ भिंड, ठीक है। तो इमेजिन करिए जो पक्षी है ये एक शी मोर है, शी मोर यानी मोरनी है, तो शी से हो जाएगा श्योपुर, मोरेना और भिंड। और क्योंकि यहाँ से चंबल जाती है, इसको बोलते हैं चंबल डिवीजन। तो चंबल डिवीजन में तीन District आती हैं, श्योपुर, मुरैना, भिंड। शी मोरनी है ये और इसको भीड़ पसंद नहीं है। यहाँ तक की पिक्चर क्लियर हो गई। अब देखो ये इसकी आंख जैसा दिख सकता है, ये रेड रेड, तो इसकी जो आंख है ना, इसकी जो नज़र है वो हमेशा ग्वालियर पे रहती है। क्यों रहती है ग्वालियर पे? क्योंकि इसकी जो ददिया थी, ददिया समझते हो, ददिहाल जो है जहाँ दादी रहती हैं, दादा रहते हैं, इसका ददिहाल ग्वालियर का है, है ना। तो अब हमारी सेकंड डिवीजन की स्टोरी स्टार्ट होगी। इतना हमने कर लिया है, अब हम यहाँ आते हैं। कुछ नहीं, देखते चलिए, सब कुछ, everything will make sense. So she मोरनी है ये और इसको भीड़ पसंद नहीं है, तो हमने किया था श्योपुर, मुरैना और भिंड। अब ये जो आंख है ये इसकी हमेशा ग्वालियर पे रहती है, तो ये हो गया आपका ग्वालियर, ये हो गया ग्वालियर। ग्वालियर क्यों पसंद है? क्योंकि इसका ददिहाल है वहां पे। क्या है? ददिहाल है, तो या ददिया रहती हैं, तो ये हो गया दतिया, ग्वालियर के पास में हो गया दतिया। अब ग्वालियर में भी, ग्वालियर फोर्ट में भी एक शिवजी का मंदिर है। ये जो मोरनी का ददिहाल है वो सब जने कहाँ जाते हैं? ग्वालियर में भी एक शिव जी का मंदिर है, तो ये आ गया शिवपुरी। और उस शिव जी के मंदिर के अंदर बहुत सारे अशोक के पेड़ लगे हुए हैं। जल्दी से पिक्चर बनाओ कि मोरनी है ग्वालियर फोर्ट में, उसका ददिहाल है, वहाँ शिव जी का बहुत सुंदर मंदिर है, बहुत सारे अशोक के पेड़ लगे हुए हैं जिनसे आपका शोक कई गुना कम हो जाता है। अशोक के पेड़ क्यों लगाते हैं? इसीलिए लगाते हैं। तो ग्वालियर में शिवपुरी और यहाँ पे क्या है? अशोक के पेड़ हैं, तो ये हो गया अशोक नगर। और अशोक क्या करता है? आपके दुख को, आपके शोक को कई गुना कम कर देता है, तो ये हो गया गुना। ठीक है, ये पूरा डिवीजन जो हमने यहाँ से पढ़ा, ये कौन सा डिवीजन या कौन सा प्रमंडल है? ये हो गया ग्वालियर प्रमंडल। तो देखो हमने ये जो पक्षी लिया है, ये जो मोरनी ली है, बस इतना ही हम इसका यूज करेंगे और कहीं मोरनी का यूज नहीं करेंगे। तो ये शी मोर है और इसको भीड़ पसंद नहीं है, तो श्योपुर, मुरैना, भिंड सबसे ऊपर। और मुरैना जो है वो सबसे टॉप मोस्ट District भी है, नॉर्दर्न मोस्ट District भी है, तो आपको याद रखना है कि नॉर्थ में मोर है। ठीक है, सबसे ईस्ट मोस्ट District कौन सी है? सिंगरौली, अभी पढ़ेंगे। सबसे सदर्न मोस्ट कौन सी है? कौन सी है सदर्न मोस्ट? ये कौन सी है? ये बुरहानपुर, बुरहानपुर, ठीक है। और सबसे वेस्टर्न मोस्ट अलीराजपुर, ठीक है। जैसे जैसे हम पढ़ेंगे मैं बताती चलूंगी, अभी सिर्फ इतना ध्यान रखेंगे। फटाफट से क्विक, तो ये हमने पढ़ा श्योपुर, श्योपुर, मोर से मुरैना, और इसको भीड़ पसंद नहीं है तो भिंड, ठीक है। इसकी आंख किस पे रहती है? ग्वालियर पे रहती है, तो आंख में आ गया यहाँ पे। ये कौन सा District है? ग्वालियर। क्यों? क्योंकि इसका ददिहाल है वहां पे, तो ददिया रहती है तो दतिया, दतिया। और ग्वालियर में कौन सा मंदिर है जहां इनका पूरा परिवार घूमता रहता है? शिव जी का मंदिर है, तो शिवपुरी। और वहां पे किस तरह के पेड़ हैं? बहुत सारे वहां पे हैं अशोक के, तो ये हो गया अशोक नगर। और वो अशोक के पेड़ क्या करते हैं? हमारे दुख को कई गुना कम करते हैं, तो गुना। यहाँ तक के District याद हो गए, ठीक है। कुछ नहीं करना, चेक मत करो अभी खुद को, लास्ट में टेस्ट लूंगी। चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं, इधर आ जाते हैं थोड़ा, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये देखो, ये आपको शेप दिख रहा है, भोंपू जैसा शेप है ये। कभी पुराने ज़माने की साइकिल देखी है? पुराने ज़माने की जो साइकिल हुआ करती थी ना, उन पे ऐसा आ, ऐसा सा एक भोंपू होता था, यहाँ से बजाओ तो आवाज़ निकलती थी। हाँ, ऐसा ही भोंपू जैसा शेप यहाँ पे, ये देखो, है ना। तो ये कौन सा District हो गया? भोपाल। कौन सा District है ये? भोपाल। अब भोपाल डिवीजन में जो चार District हमें करने हैं, और वो वन, टू, थ्री और फोर, ये चार और हमें करने हैं, और ये भोपाल मिला के पांच हो जाएंगे। तो अब ये भोंपू किसका है भाई? ये भोंपू है राजा साहब का, ठीक है। तो राजगढ़, राजगढ़। ये भोंपू किसका है? ये राजा साहब का है, राजगढ़। अब राजा जी इससे क्या करते हैं? राजा इससे राय देते हैं कि भाई किस विधि से राज करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। लोग उनसे पूछते थे अच्छा राजा कैसे बने, दूसरे लोग पूछते हैं। तो राजा भोंपू से राय देते हैं विधि के बारे में कि कैसे अच्छा राज करो। तो राजा भोंपू से, से से इधर हो जाएगा सीहोर। भोंपू से, राजा भोंपू से राय देते हैं। तो ये जो आपको दिख रहा है ये आ गया रायसेन, रायसेन। और किस बारे में राय दे रहे हैं? विधि क्या होनी चाहिए अच्छे राज करने की। तो ये हो गया विदिशा, ये हो गया विदिशा। और ये ऊपर क्या था? अशोकनगर था, ये गुना था, है ना। तो अशोकनगर, अशोक, अशोक कैसे बने, यानी बिना शोक के कैसे खुद को रखें, उसकी भी कोई ना कोई विधि होती है, टेक्निक्स होती है ना अपने स्ट्रेस को मैनेज करने की, डिप्रेशन को मैनेज करने की। तो यहाँ से भी विधि को कनेक्ट कर सकते हो। नहीं तो बेस्ट तरीका है भोपाल को पहचान लो, और ये भोपाल आप इस शेप से पहचान सकते हो, ठीक है। अब हम इसको छोटा करते हैं। अब यहाँ पे ये देखो, पूरे मैप पे भी लोकेशन पता होनी चाहिए, ये रहा भोपाल, ठीक है। तो आपको कहीं नहीं पहचानना, ये आंख से आप ग्वालियर और ग्वालियर के सारे District पकड़ सकते हो। ये भोपाल का आपका हुक हो गया, यानी यहाँ से भोपाल पकड़ो और उसके बाद राजगढ़, सीहोर, रायसेन, विदिशा, ये पांच हो गए आपके भोपाल डिवीजन, ठीक है। यहाँ तक की प्रॉब्लम क्लियर है। तो यहाँ पे तो आपका चंबल डिवीजन आ गया था, शी मोरनी भीड़ से दूर, उसके बाद अशोकनगर, मेरे साथ फटाफट फटाफट बोलो। ग्वालियर में द-, ददिहाल रहता है, अभी सिर्फ स्टोरी रिवाइज करो। वहां पे शिवजी का मंदिर है, बहुत सारे अशोक के पेड़ हैं जो कई गुना हमारा शोक दूर कर देते हैं। फिर हमने देखा ये भोंपू है, ये राजा जी का भोंपू है, वो इससे राय देते हैं कैसे अच्छी विधि से शासन किया जा सके, ठीक है। चलिए वेरी गुड। अब थोड़ा नीचे आ जाओ। अब हम कहाँ जाएंगे? अब हम जाएंगे यहाँ पे, इधर, ये तीन, ठीक है। अब मैं इसको जूम कर देती हूँ थोड़ा सा। चलिए, भोपाल दिख रहा है। अब भोपाल से नीचे वाले एरिया पे हम चलते हैं। ये जो आपको थोड़ा रेक्टेंगल जैसा शेप दिख रहा है ना, भोपाल ये था, ये रेक्टेंगल जैसा शेप, ये रेक्टेंगल शेप है किसका? नर्मदापुरम भी जिसको कहा जाता है, ठीक है। होशंगाबाद, होशंगाबाद, होशंगाबाद। अच्छा ये क्या था? ये रायसेन था, अभी हमने देखा था ना, ये सीहोर था, ये रायसेन था। तो राय आप किससे लोगे? कोई होश में होगा इंसान उसी से राय लोगे ना। या फिर ये जो राजा जी थे ये राय क्या देते थे, क्या विधि बताते थे? होश में रहो हरदम बेटू, ऐसे बेहोश रहोगे तो अच्छा शासन नहीं कर पाओगे, होश में हरदम रहो बेटू, प्यार से बोलते थे, अच्छे राजा थे, ठीक है। तो ये देखो, ये होशंगाबाद पता करने के लिए एक छोटा सा एक हुक है या एक हिंट है कि बिल्कुल रेक्टेंगल जैसे शेप का District है ये, ठीक है। तो इसको बोलते हैं होशंगाबाद। और ये जो आपको दिख रहा है इसके पास में, ये है हरदा, हरदा। तो होश में हरदम रहो बेटू, बेटू से आ जाएगा बेतुल, बेतुल। तो ये तीन District हो गए नर्मदापुरम के, नर्मदापुरम। और यहीं से, इधर से ही कहीं से नर्मदा नदी जाती है ना, हाँ नर्मदा नदी यहीं सेंटर में से ही जाती है, तो इसका नाम है नर्मदापुरम। ठीक है, तो अब मेरे हिसाब से नहीं भूलोगे, होश में हरदम रहो बेटू, होशंगाबाद, हरदा और बेतुल। तो हमने बिल्कुल सामने सामने के चार Divisions कंप्लीट कर लिए हैं। ये था चंबल डिवीजन, ये पूरा हमने किया ग्वालियर डिवीजन, उसके बाद ये हमने कर लिया भोपाल डिवीजन, वेरी गुड, और ये हमने कर लिया नर्मदापुरम डिवीजन। ठीक है, चार डिवीजन सेट हो गए, ऑल राइट। अब हम चलेंगे ईस्ट की तरफ। ठीक है, चलो आ जाओ ईस्ट की तरफ। कैसे आएंगे भाई, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, चलो विजिबल होगा। अब ईस्ट में आपको ये जो चार District दिख रहे हैं इन पे फोकस करना है। ईस्ट में चार District, लास्ट के चार ऐसे पकड़ो, ऊपर लास्ट के चार जो District हैं। अब ये आएगा रेवा डिवीजन, कौन सा प्रमंडल है ये? रेवा प्रमंडल। अब इसमें एक, दो, तीन और चार District हमें याद करने हैं। पहला ये आ जाता है रेवा। रेवा, एक लड़की थी रेवा, होता है ना रेवा नाम होता है लड़कियों का। एक लड़की है रेवा, इतनी सीधी है, बहुत सीधी लड़की है, बहुत सीधी, वेरी गुड, बहुत सीधी। तो ये आ गया सीधी, बहुत सीधी लड़की है। क्यों सीधी है? हमेशा सत्संग करती रहती है। क्या करती रहती है? सत्संग करती रहती है। तो सत्संग से क्या होगा? सत से हो जाएगा सतना, क्या हो जाएगा? सतना। और संग या सिंग से हो जाएगा सिंगरौली। सत्संग, संग से सिंगरौली, सिंगरौली। थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना पड़ेगा, सिंग भी कर सकते हो लेकिन सत्संग से ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये आ गया सिंगरौली, सिंगरौली District. नीचे छत्तीसगढ़ से सीमा लगती है, इधर यूपी से सीमा लगती है। ठीक है, सो चार District हमने पढ़े रेवा डिवीजन के। रेवा बहुत सीधी है भाई, हमारी लड़की रेवा तो बहुत सीधी है, सत्संग ही सत्संग करती रहती है, ऐसा होता है, बताते हैं पेरेंट्स, बढ़ाई करते हैं। तो यहाँ पे रेवा के बारे में, रेवा बहुत सीधी है, सत्संग करती है, तो रेवा, सीधी, सतना, सिंगरौली, शाबाश। ठीक है, अब बिल्कुल इसके नीचे आ जाओ, बिल्कुल नीचे, इधर देखो पहले थोड़ा पूरे मैप पे देखो, आपने अभी ये चार याद किए हैं, ठीक है, अभी आपने ये चार District याद किए हैं। अब हम चलेंगे इन तीन पे, इन तीन पे, ठीक है, और उसके बाद में हम यहाँ सेंटर में आएंगे, तब मैं बता दूंगी आपको। चलिए, सो अब भाई रेवा तो बहुत सीधी थी, अब एक अनूप है, यूएसए से आया है, कहाँ से आया है? यूएसए से आया है, तो सीधा तो होगा नहीं, यूएसए का है तो डोलता रहता होगा। तो ये आएगा यूएसए, ये देखो, ये चार वो थे, अभी आपने जो पढ़ा था ना, रेवा सीधी है, सत संग करती रहती है, उसके जस्ट नीचे यूएसए याद रखिए। यूएसए से कौन आया? अनूप आया है। अनूप बहुत कॉमन नेम है, तो अनूप आया तो ये हो गया अनूपपुर। अनूपपुर, स्पेलिंग एरर हो सकती है, कोई बात नहीं, सिंगल पी आता है, डबल पी आता है, आई थिंक डबल ही आता है। तो ये अनूपपुर, यूएसए याद रखेंगे। शाहदोल, अनूप आया है यूएसए से, डोलता रहता है, उम्र भर से डोल रहा है। उसी के मम्मी पापा, रेवा के मम्मी पापा ही बुराई कर रहे हैं अपने पड़ोसी अनूप की कि हमारी लड़की तो बहुत सीधी है रेवा, पूरे दिन सत्संग करती है, अनूप को देखो यूएसए से आया, डोलता रहता है, उम्र भर से डोल रहा है। तो अनूप कहाँ से आया? यूएसए से आया, तो यूएसए आपका एक हिंट हो जाएगा। एस से हो जाएगा शाहदोल, क्या हो जाएगा? शाहदोल, शाहदोल। और यू से उमरिया, उमरिया, ठीक है। तो यू एस ए ये आपका हिंट हो जाएगा। अनूप कहाँ से आया? यूएसए से आया, डोलता रहता उम्र भर। तो ये दो डिवीजन हमारे हो गए। ये कौन सा डिवीजन है? शाहदोल डिवीजन, शाहदोल डिवीजन, शाबाश, ठीक है। यहाँ तक भी हो गया, कोई प्रॉब्लम? तो हमने अभी तक कितने डिवीजन कंप्लीट कर लिए? वन टू थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। सिक्स डिवीजन कंप्लीट हो गए, चार बचे हैं बस, खत्म होने वाली कहानी। तो अब हम आ जाते हैं यहाँ पे। देखो ये आपको थोड़ा मेरे को जूम करना पड़ेगा, कोई बात नहीं, चलो पहले यहीं से पकड़ने की कोशिश करो। ये वाला, ये वाला एरिया, अब हम ये देखेंगे ये कौन सा डिवीजन है? जबलपुर डिवीजन, जबलपुर डिवीजन। तो ये जो सतना आपने किया था ना, सतना, सतना के बिल्कुल नीचे आ जाना। और यहाँ पे देखो एक शेप है, अगर आपके घर में छोटे भांजे भतीजे या कोई होंगे तो आप ये शेप पहचान जाओगे, क्योंकि यूनिकॉर्न जैसा लगता है। यूनिकॉर्न पता है वो ऐसा घोड़ा जिसके सिर पे सींग होता है, मैजिकल घोड़ा बोलते हैं उसको, बच्चों को बहुत पसंद है यूनिकॉर्न। इस बार की बर्थडे थीम भी कायरा ने यूनिकॉर्न रखवाई थी। सो, ये घोड़े का फेस है और ये इसके ऊपर जो सींग जैसा दिख रहा है ये यूनिकॉर्न में होता है। तो ये आपको हिंट मिल सकता है कि ये कटनी है। कौन सा डिविजन District है ये? कटनी। ये यूनिकॉर्न वाला जो है ना, ये कटनी अपने सींग से कट लगा सकता है। तो ये आपको हिंट मिल सकता है। नहीं तो आ, नहीं तो ये ऊपर यहाँ पे सतना था, सतना के नीचे कटनी है। अब देखो यहाँ मैं दिखाई देती हूँ, कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि मैप पहचानना ज़रूरी है, ठीक है। तो ये आ गया आपका सतना, ये आप पढ़ोगे पन्ना, पन्ना अभी हम पढ़ेंगे थोड़ी देर में, और सतना पन्ना के नीचे आ जाता है कटनी, क्या आ जाता है? कटनी, ठीक है। तो अब हम कटनी और ये नीचे ये जबलपुर, तो हम पूरा जबलपुर डिवीजन पढ़ेंगे। समझ में आ गई लोकेशन? अब चलो, क्योंकि जूम कर रखा है ना आप, लोकेशन शायद दिक्कत दे आपको, इसलिए मैंने दिखा दिया। चलो अब शुरू करते हैं।
अब यहाँ पे ये देखो, ये है कटनी। कटनी, घुटने में कट लगा है कभी, छिला है? जैसे बचपन में तो बहुत गिरते थे, बहुत छिलता था। तो जब कभी आपके घुटने में चोट लग जाए, जब कभी, तो आप क्या करोगे, नर्स के पास जाओगे, बिल्कुल नर्स के पास जाओगे। तो कट हो जाए नी जब भी, तो जब से जबलपुर, तो हम क्या करेंगे, नर्स के पास जाएंगे। तो नी कट हो जाए जब, तो कहाँ जाना है, नर्स के पास। तो ये हो गया नरसिंहपुर, नरसिंहपुर, ठीक है। तो नी में जब भी कट लगे, नी में जब भी कट लगे, हम कहाँ जाएंगे, नर्स के पास जाएंगे। नर्स क्या करेगी, चंद मिनटों में ठीक कर देती है, चंद मिनटों में ठीक कर देती है ना। तो ये आ गया चंद से छिंदवाड़ा। क्या आ गया, छिंदवाड़ा। चंद समझते हो, दो मिनट थोड़े से, चंद मतलब कुछ, तो चंद मिनट में नर्स ठीक कर देती है। कट लगे नी में जब भी नर्स के पास जाओ, वो चंद मिनटों में ठीक कर देगी। और छिंदवाड़ा ही सबसे लार्जेस्ट District भी है मध्य प्रदेश का। यहाँ तक की बात समझ में आ गई। अब देखो, डॉक्टर भी आजकल बोलते हैं कि सिर्फ दवाइयों से काम नहीं होगा, आपको दिमाग की और मन की स्थिति भी अच्छी रखो, खुश रहो, हेल्दी खाओ, हेल्दी सोचो। तो अब नर्स ने भी क्या सलाह दी है कि गाना गाओ बेटा, पूरे दिन गाना गाओ, बढ़िया से जल्दी रिकवरी हो जाएगी। गाना कौन सा गाओ, तो नर्स ने, नर्स ने ही कौन सी सलाह दी, सॉन्ग गाओ, सयोनी ओ सयोनी। आप बोल रहे हो कि मैम ये कौन सा गाना है, सयोनी सयोनी सयोनी। इसी तरह से नर्स को आपने बोल दिया, नर्स दीदी ये कौन सा सॉन्ग है सयोनी, मुझे नहीं पता। तो नर्स ने बोला बेटा सयोनी नहीं आता, कोई बात नहीं, तू गा बाला ओ बाला ओ बाला। <laughs> बाला सॉन्ग तो पता है। सो बाला से हो जाएगा बालाघाट, बाला से हो जाएगा बालाघाट। तो यहाँ तक की कथा देखिए, आपके नी में कट लग जाए जब भी आप नर्स के पास जाओगे, नर्स चंद मिनटों में ठीक करेगी, लेकिन नर्स ये भी बोलेगी कि गाने गाओ। तो पहला गाना उसने अपने ज़माने का सजेस्ट किया, सयोनी चैन एक पल नहीं। अगर आपने सुना हो तो, नहीं सुना तो कोई बात नहीं। तो आप क्या करोगे, ये नहीं सुना तो कौन सा गाओगे, बाला ओ बाला ओ बाला, और बालाघाट हो गया। लेकिन शर्त सिर्फ ये है कि आपको पूरा मन डाल के ये गाना है, पूरा मन डाल के ये दोनों सॉन्ग्स गाने हैं। तो ये हो जाएगा मंडला। और थोड़ी देर नहीं गाना, दिन भर गाना है, तो ये हो जाएगा डिंडोरी, डिंडोरी, ठीक है। तो ये हो जाता है जबलपुर डिवीजन कंप्लीट। फटाफट से क्या था, अब ये देखो मैंने बताया था कि ये यूनिकॉर्न जैसा दिख रहा है, है ना, यूनिकॉर्न, ये आपके लिए हिंट हो जाएगा कि यूनिकॉर्न कटनी है। और यहाँ पे देखो ये जो सयोनी सॉन्ग है ना, तो ये थोड़ा सी हॉर्स जैसा दिख रहा है। सी हॉर्स जानते हो, आ, पानी का घोड़ा बोलते हैं क्या इसको, I don't know, छोटा सा होता है सी हॉर्स, एक आ, आ, वाटर एनिमल है ऐसा समझो, और नहीं पता सी हॉर्स तो कोई बात नहीं। सो, अगर कट लग जाए नी में जब भी तो नर्स के पास जाओ, वो चंद मिनट में ठीक कर देगी और बोलेगी गाना गाओ सयोनी, सयोनी नहीं आता तो बाला सॉन्ग गा लो, और लेकिन गाओ पूरा मन डाल के और दिन भर गाओ। तो इससे हमारे हो जाएंगे कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सियोनी, बालाघाट, मंडला और डिंडोरी। ठीक है, तो ये डिवीजन भी कंप्लीट हो गया। अब हम कहाँ चलेंगे, वन टू थ्री ईस्ट के ये कर लिए, चार ये कर लिए थे, सेवन डिवीजन हो चुके हैं। आठवें डिवीजन पे आते हैं सागर डिवीजन। कौन सा प्रमंडल है? सागर। अब हम ये वाला एरिया कवर करेंगे। ठीक है, तो ये देखो, ये था सतना, सतना के बाद ये कटनी था, अब ये आ जाएगा पन्ना। ठीक है, तो पन्ना की लोकेशन ऐसे समझ में आ गई, सतना, कटनी, पन्ना। अब यही हम जूम करेंगे और इसको याद करेंगे। चलो यहाँ पे आ जाते हैं। तो ये आपको जो ये दिख रहा है यूनिकॉर्न, ये कौन सा था? कटनी था। ये सतना है, तो ये हो गया Panna. Panna, Panna tiger reserve, Panna national park पढ़ाई था ना, पन्ना बायोस्फीयर रिजर्व छिंदवा पूरे छतरपुर और पन्ना में फैला हुआ है। चलो, सो पन्ना के लिए हमारा हिंट है पेपर। पन्ना होता है ना पन्ना, वो वाला पन्ना, पन्ना डायमंड माइंस भी है। ठीक है, सो पन्ना था और उस पन्ने पे आप क्या कर रहे थे? उस पन्ने पे आप मोह का सागर उड़ेल रहे थे, यानी आपके मोह में जो भी कुछ आ रहा था, मोह समझते हो, ये मोह मोह के धागे वाला मोह, तो अंदर आपको किसी के लिए मोह है, आपके पेरेंट्स के लिए हो सकता है, किसी फ्रेंड के लिए हो सकता है, आप वो मोह का सागर उस पन्ने पे लिख रहे थे। तो पन्ने पे आप मोह का सागर लिख रहे थे। ठीक है, तो पन्ने से पन्ना हो गया, मोह से हो गया डमो, दमोह, दमोह, और सागर से सागर हो गया। ठीक है, अब ये पन्ना उड़ करके कहाँ पहुंच गया? किसी की छत पे चला गया। ठीक है, तो ये आ गया छतरपुर। छतरपुर, जो जो District पहले से पता हो अच्छी बात है, और ऐड हो जाएगा। तो पन्ना था जिसपे आप मोह का सागर उड़ेल रहे थे और वो उड़ के किसी की छत पे चला गया। किसकी छत थी भाई? टीकम की छत थी, पड़ोसी टीकम, तो टीकम की छत पे चला गया। ओहो, टीकमगढ़, टीकम के घर चला गया, टीकम के घर की छत थी वो, ऐसे देख लो। अब यहाँ पे ना बना हुआ नहीं है, ये एक और District, उसने बोला नो वरीज, मेरे पास सब सेफ है, आपके जो मोह के सागर आपने उड़ेले मैं किसी को नहीं बताऊंगा। तो नो वरी से निवारी, और निवारी आपको सीधे भी याद होना चाहिए बिकॉज ये सबसे यंगेस्ट District है, न्यूएस्ट District है जो कि ऑफिशियली बना है, 52 नंबर का, और आई थिंक 2018 ही है, चेक कर लेना फिर भी एक बार। ठीक है, सो आप पन्ने पे मोह का सागर उड़ेल रहे थे, वो पन्ना किसी की छत पे जा उड़ा, और वो छत किसकी थी? टीकम के घर की थी। पर टीकम को जैसी वो पन्ना मिले उसने बोला डोंट वरी भाई, नो वरीज, मेरे पास सब सेफ है, ये ले वापस तेरा पन्ना, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा। सो नो वरीज से निवारी। अब उस पन्ने में कुछ भी हो सकता है, आपके करियर की टेंशन हो सकती है, आपके आपके डिप्रेशन के कुछ एपिसोड्स हो सकते हैं, आपकी मन की उमंगें हो सकती है, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, तो कुछ भी इमेजिन कर लीजिए और सागर से आपका ये सागर याद हो जाएगा।
तो ये सारे चार District डिवीजन और वन टू थ्री और फोर डिवीजन, आठ डिवीजन हो चुके हैं कंप्लीट। कितने बचे? दो डिवीजन और बचे हैं। एक हमें पढ़ना है उज्जैन डिवीजन, एक हमें पढ़ना है इंदौर डिवीजन। करें शुरू? चलो सो करते हैं जूम और पहले यहाँ आ जाते हैं। चलिए, सो कहानी जो शुरू करनी है, अच्छा यहाँ से कुछ एसोसिएशन याद हो रहा है। ये गुना था, है ना, ये अशोक नगर था, उसके बाद ये भोपाल दिख रहा होगा, है ना, फिर ये क्या था, नहीं सीहोर, सीहोर आ गया था, राइट। तो यहाँ तक की बात क्लियर थी। और ये क्या था, राजगढ़ था, है ना। अब यहाँ यहाँ हमको मूव करना है। तो देखो कहानी शुरू करेंगे सबसे वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स और सेवन तक हम आएंगे, ठीक है। सो, कौन कौन से District हैं वो देखते हैं फटाफट से। सबसे पहले शुरू करेंगे नीमच। पहले मैं District के नाम बता रही हूँ, इसमें कहानी थोड़ा एसोसिएट होने में हेल्प हो जाएगा अगर मैं पहले नाम बता दूं तो। तो ये सबसे पहला है नीमच। कौन सा है? नीमच। फिर उसके बाद है मंदसौर, मंदसौर, ठीक है। फिर ये आ जाता है रतलाम। जब वी मेट मूवी देखी है, रतलाम की गलियों में, हाँ हाँ, जब वी मेट, ओके। सो रतलाम के बाद ये जो आपको दिख रहा है ये आएगा उज्जैन, उज्जैन। और ये ये आता है अगार मालवा, अगार मालवा भी याद करवाऊंगी, डोंट वरी। अगार मालवा हो गया। और उसके बाद ये क्या है, राजगढ़ के बिल्कुल नीचे शाजापुर, शाजापुर। और शाजापुर के इधर नीचे ये कौन सा है, देवास, देवास, ठीक है। सो, अब मैंने लिखा इसलिए क्योंकि अब मेरे को एसोसिएट करवाने में आपको थोड़ा इजी होगा, बिकॉज आप रिलेट बेटर कर पाओगे। अब ये जो पूरी कहानी आएगी ना, ये आएगी उज्जैन के महाकाल मंदिर के दर्शन से जुड़ी हुई कि आप जा रहे हो, मान लीजिए राजस्थान, मैं राजस्थान में रहती हूँ और मुझे उज्जैन महाकाल के दर्शन के लिए जाना है, कोई भी व्यक्ति है वो उज्जैन महाकाल के दर्शन के लिए जा रहा है, तो किस तरह से कहानी प्रोसीड होगी ये हमें देखना है। ये आसपास के District में थोड़ा हटा रही हूँ, आपको कंफ्यूजन कॉज नहीं होना चाहिए इसलिए। चलिए, सो हम क्या करेंगे, आपने मन्नत मांगी थी कि महाकाल के दर्शन के लिए आऊंगा तो उससे पहले मैं एकदम नीम ही नीम खाऊंगा, उसके अलावा मैं कुछ नहीं खाऊंगा, ठीक है। तो आप सिर्फ नीम खाओगे तो नीम से हो जाएगा नीमच। आप नीम खा रहे हो, अब नीम को इंसान घपड़ घपड़ <laughs> जल्दी जल्दी यानी कि बहुत फास्ट तो नहीं खाएगा। जैसे मैं बच्चे को कई बार बोलती हूँ घपड़ घपड़ मत खाओ, that is हॉग ऑन मत करो, तसल्ली से खाओ। लेकिन नीम तो कोई बहुत हॉग ऑन करके नहीं खाएगा, क्या करेगा, मंद मंद तरीके से यानी धीरे धीरे तरीके से खाएगा। नीम होता इतना कड़वा है, तो आप नीम खा रहे हो लेकिन कैसे खा रहे हो, मंद तरीके से, मंदसौर। हाँ, और कहाँ से होते हुए आ रहे हो, रतलाम की गलियों से, तो ये रतलाम आ गया। कहाँ जाना है, महाकाल जाना है, तो ये उज्जैन जाना है हमको। जैसे आप उज्जैन महाकाल मंदिर पहुंचे, आपने वहाँ पे अगरबत्ती जलाई है, तो अगर से अगार मालवा। और अब आपने मन्नत क्या मांगी, क्योंकि आपने व्रत तो पूरा कर लिया नीम ही नीम खाने का, अब आपका क्या मन्नत थी कि मुझे शाहजहाँ, जो शाहजहाँ थे ना, मुमताज महल शाहजहाँ है ना, तो शाहजहाँ जैसा वास चाहिए, वास यानी महल जहाँ मैं रह सकूं, तो मेरा घर ऐसा नॉर्मल नहीं होना चाहिए, मुझे शाहजहाँ जैसा वास करना है, यानी कि रहना है, जीना है, तो शाहजहाँपुर एंड देवास। तो ये हो जाएंगे आपके सारे डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ उज्जैन डिवीजन। तो आप नीम मंद गति से खाते खाते रतलाम की गलियां क्रॉस करते हुए उज्जैन महाकाल मंदिर पहुंचते हो, वहां आप अगरबत्ती जलाते हो और कहते हो कि मुझे शाहजहाँ जैसा वास चाहिए, तो ये देवास हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारे हो गए हमारे डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ ऑफ कौन सा डिवीजन, उज्जैन डिवीजन। अब हमें कहाँ चलना है, आ जाओ फटाफट। तो चलो हम इसको करते हैं थोड़ा सा जूम, राइट। अब देखो ये हमने देखा था अभी देवास, ओके, ये उज्जैन था, ये रेक्टेंगल शेप का आपने होशंगाबाद देखा था, इसके पास में ये हरदा देखा था, ठीक है। और ये क्या था उज्जैन से पहले, रतलाम, शाबाश रतलाम। अब हमें जो याद करना है वो ये वाले डिस्ट्रिक्ट्स याद करने हैं, ठीक है। तो अब ये जो कहानी चालू होगी ये होगी गुजरात साइड से। कहाँ से होगी ये स्टोरी चालू, ये है गुजरात, यहाँ पे गुजरात पड़ता है, ठीक है। गुजरात से लगे हुए या बॉर्डर शेयर करते हुए सिर्फ दो डिस्ट्रिक्ट है, मैंने कहा था कौन से हैं। पहला आ जाता है झबुआ, कौन सा, झबुआ, और दूसरा नीचे आता है अली राजपुर, अली राजपुर, दो हैं। और अब यहाँ से अपन कहानी चालू करते हैं। तो अपनी एक गुजराती बुआ है, गुजराती मान लो या गुजरात के पास रहती हैं, गुजरात से कहानी क्योंकि शुरू कर रहे हैं। बुआ का सरनेम क्या है, झा। जैसे होता है ओझा, झा, तो ये झा बुआ है अपनी। कौन सी बुआ, झा बुआ, तो झबुआ हो जाएगा। अब ये बुआ है तो झा, लेकिन ये मानती है अली का राज, ये बोलती हैं कि भाई हम इस पूरी दुनिया पे अली का राज है। हाँ, तो हमने बोला आप हिंदू हो, आप अली का राज बता रहे हो, ऐसे कैसे? तो बुआ ने बहुत शांत और बहुत ही कॉन्फिडेंट और बहुत ही प्राउड तरीके से कहा कि ऐसे ही होना चाहिए। क्या हिंदू मुस्लिम लगा रखा है तुमने, क्या अलग अलग धर्मों की बात लगा रखी है? एक धर्म की धार पूरे विश्व में फैलनी चाहिए कि जो कोई भी धर्म मानता हो लेकिन सबके भगवान एक ही हैं, आपस में लड़ाई इस बारे में नहीं होनी चाहिए। तो झाबुआ मानती किसको है? अली के राज को, तो अली राजपुर। और क्या बोलती हैं कि एक ही धार, यही जो धार है एक धर्म लेकर के चलने की, वो हर जगह होनी चाहिए। तो धार से धार हो गया। और ये जो धार है एकता की, इसको इंडोर मत रखो, यानी मैं इसमें बिलीव करता हूं तो सिर्फ मैं ही मैं इसके बारे में सोचूं, ऐसे मत रखो। इस धार को इंडोर मत रखो, इस धार को हमें बढ़वाना है, यानी कि आप भी ऐसा सोचते हो, आप भी ऐसा सोचते हो, तो हम इस बात को आगे बढ़ाएं, हमें इस बात को आगे बढ़वाना है। तो यहाँ पे आ जाएगा बड़वानी, कौन सा District आ जाएगा? बड़वानी। तो देखो झाबुआ अली के राज को मानती हैं और बोलती हैं जो एकता की धार है ये इंडोर मत रखो, चुप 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 अकेले सारी ये बातें मत करो, इस धार को हमें बढ़वाना है आगे, ताकि ताकि ये जो खार है ना लोगों के मन में, मैं हिंदू तू मुस्लिम तू सिख तू ईसाई, और इस धर्म के चक्कर में लोग मारा काटी कर देते हैं, एक दूसरे को खत्म कर देते हैं, और आज भी ऐसा होता है, है ना, अलग अलग धर्मों के चक्कर में बहुत खून खराबा होता है। तो ये जो खार है लोगों के मन में, ये गौन हो जाए, गौन यानी चली जाए, तो खारगौन। तो ये जो खार है, देखो हम District भी याद कर रहे हैं, एक बहुत अच्छी बात भी सीख रहे हैं कि जो तेरा मेरा तेरा धर्म मेरा धर्म मैं अलग तू अलग, ये सारी चीज़ें हम खत्म करें। जैसे कि झाबुआ कह रही है, तो झाबुआ अली के राज को मानती है और बोलती है जो एकता की धार है ये इंडोर मत रखो, इसको हमें बढ़वानी है, और ताकि जितनी भी खार है वो चली जाए, और जो खंड खंड में हम बटे हुए हैं, है ना, जो हम खंड खंड में बटे हुए हैं, खंडवा खंडवा, जो खंड खंड में हम बटे हुए हैं वो हम सब एक हो जाएं, और ये जो बुराई है ये खत्म हो जाए, पूरी धरती से खत्म हो जाए। तो आखिरी आएगा बुरहानपुर, और ये आप सीधे भी याद रखोगे क्योंकि सबसे सदर्न मोस्ट District है। तो सबसे नॉर्दर्न मोस्ट था मुरैना, सबसे ईस्टर्न मोस्ट था सिंगरौली, सबसे सदर्न मोस्ट है बुरहानपुर, और सबसे वेस्टर्न मोस्ट कौन सा है, पश्चिमी कौन सा है, अलीराजपुर। ठीक है, तो ये बुआ जी वाली स्टोरी याद हो गई झाबुआ की। झाबुआ है अली के राज को मानती हैं और बोलती है धार इंडोर मत रखो, इंडोर मत रखो, ये जो धार है इसको हमें बढ़वाना है आगे, ताकि जितनी भी खार है ये गौन हो जाए, और जो हम खंड खंड में बटे हुए हैं ये खंड हमारे एक साथ आ जाएं, और जितनी बुराइयां हैं वो सब दूर हो जाएं। तो इसके साथ में मैंने कोशिश की है आपको 52 districts ऑफ मध्य प्रदेश याद करवाने की, दस डिवीजन याद कराने की। एक फटाफट से रिकैप लेंगे ताकि आपने एक एक एरिया को जूम करके याद किया है, एक साथ फटाफट प्लेसिंग देख लो और फिर टेस्ट होगा, पक्का टेस्ट होगा। जल्दी से पढ़ती हूँ, आपको सिर्फ ध्यान करना है, देखते जाना है और याद हो ही गया है, चिंता नहीं करनी। तो शी मोर भीड़ से परेशान है, तो ये हो गया हमारा श्योपुर, मुरैना और भिंड, चंबल District हो गई। उसकी आंख ग्वालियर पर है क्योंकि वहाँ पे उसके ददिहाल है, वो शिव मंदिर में अशोक के बहुत सारे पेड़ हैं, वो कई गुना शोक हर लेते हैं, यहाँ पे वो जाना चाहती है। तो ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, अशोकनगर और गुना हो गया। फिर नीचे देखेंगे तो ये है भोपाल, ये भोंपू है राजा जी का, जो कि राजा से हम राय मांगना चाहते हैं कि वो विधि बताएं किस तरह से राज करना चाहिए। तो भोपाल, राजगढ़, सीहोर, रायसेन और विदिशा। और भोंपू से जो राय उन्होंने दी है वो ये बोला है कि होश में रहो हरदम बेटू, होश में रहो बेटू हरदम। तो होशंगाबाद, हरदम, हरदा और बैतूल, ठीक है। फिर हम यहाँ चले थे, यहाँ हमने ये चार District देखे थे। रेवा बहुत सीधी है, सत्संग करती रहती है, तो रेवा से थी सतना और सिंगरौली। उसके नीचे हमने यूएसए से जो अनूप आया है, यूएसए से अनूप बहुत डोलता है, उम्र भर से डोल रहा है, तो अनूपपुर, शादोल और उमरिया। उसके बाद हम कटनी वाली स्टोरी पे आए थे, जो येलो कलर आपको दिख रहा है कि कट हो जाए नी जब, तो नर्स के पास जाओ, वो चंद मिनट में ठीक कर देगी और साथ में क्या कहेगी, सैयो नी गाना गाओ, ये नहीं आता तो बाला बाला गाना गाओ, लेकिन मन डाल के गाना है और दिन भर गाना है। तो कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सियोनी, बालाघाट, मंडला और डिंडोरी। उसके बाद हम ऊपर चले थे पन्ना, है ना। हमारा जो पन्ना है उसमें हमने क्या किया था, हमने सारे मोह का सागर उड़ेला था, लेकिन वो पन्ना छत पे उड़ के चला गया। किसकी छत थी? टीकम के घर की छत थी। और उसने बोला चिंता नो नी नो वरीज, ये बोला था, नो वरीज निवाड़ी, है ना। तो आ, पन्ना, दामो, सा, दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़ और निवारी। फिर हम इस साइड आ गए थे और हम उज्जैन वाली स्टोरी हमने देखी कि हमने पूरा एक प्रण लिया था, हम नीम ही नीम खाएंगे जब तक हम महाकाल के मंदिर नहीं जाते। तो नीम मंद गति से खाते हुए हम रतलाम की गलियों से होते हुए उज्जैन महाकाल पहुंचे। वहां हमने अगरबत्ती जलाई और शाहजहांपुर, शाह शाहजहां जैसा हमारा पूरा वास हो, ये हमने उनसे मन्नत मांगी है। तो नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, आगर, मालवा, शाहजहांपुर और देवास। और आखिरी था कौन सी बुआ, झा बुआ वाली स्टोरी। तो झा बुआ अली का राज मानती हैं और उन्होंने बोला यही धार सब जगह फैलनी चाहिए और इसको इंडोर मत रखो, इसको हमें बढ़वानी है और ताकि सारी खार गौन हो जाए, खंड खंड में हम ना बटे और ये जो बुराई है ये दुनिया से हट जाए। तो झाबुआ, अलीराजपुर, धार, इंदौर, बरवानी, खारगोन, खंडवा और बुरहानपुर। ठीक है, ये क्विक रिकैप हो गया। अब क्या करेंगे, अब लेंगे आपका chest test, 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 test time. डरना नहीं है, अगर पूरा वीडियो ढंग से फॉलो किया है तो हंड्रेड परसेंट आंसर कर पाओगे, चिंता की कोई भी बात नहीं है। चलो नंबर वन कौन सा District है? रैंडम पूछूँगी बीच बीच में से। भोपू का शेप दिख गया, भोपाल, वेरी गुड। चलो ओके ओके ओके, इधर आ जाओ। ये नंबर टू, इसको नंबर वन लिखे रहने देते हैं, है ना। ये इसका एक हिंट है, ये देखो यूनिकॉर्न का सींग, इस सींग से क्या कर देता है, सोचो जरा। यहाँ पे ये चार District थे, रेवा सीधी है, सत्संग करती रहती है, तो वेरी गुड, ये तो सतना हो गया है ना। सतना के पास मैंने आपको बताया था पन्ना होगा, और नीचे क्या होगा? कटनी, शाबाश, कटनी। ऑल राइट, चलो अब आप मुझे बता दो ये थर्ड नंबर का, ये पूरी स्टोरी थी रेवा की, रेवा सीधी है, सत्संग करती रहती है। ये स्टोरी किसकी थी? ये स्टोरी किसकी थी? ये थी यू एस ए की, हाँ अनूप की थी, अनूपपुर, वेरी गुड। तो यूएसए भी बता दो, एस से क्या है? डोलता रहता है, शाहडोल, और उमर से उमरिया, तो अनूप डोलता रहता है पूरी उम्र, तो ये तीन हो जाएँगे। चलो ये रेक्टेंगल वाला बताओ, रेक्टेंगल वाला बताओ, मैंने आपको बताया था ये जो राजा जी थे उन्होंने राय भी दी थी, क्या राय दी थी? होश, होशंगाबाद, वेरी गुड। चलो सबसे सदर्न मोस्ट District बताओ कौन सा है, ये कौन सा है? और हमने बोला भी था ये जो झाबुआ थी उन्होंने कहा था क्या खत्म हो जानी चाहिए बुराई से, वेरी गुड, बुरहानपुर, शाबाश, बुरहानपुर। चलो अब आप मुझे बताओगे, बीच में से थोड़ा सा डिफिकल्ट डिफिकल्ट पूछूं, हम्म चलिए बताइए, ये मैं मार्क कर देती हूँ। अब आप मुझे बताइए ये कौन सा District है, ये कौन सा District है? ये सतना था, ये पन्ना है, ये क्या है? पन्ना के पास में छतरपुर, वेरी गुड, सीधा याद आ जाए, बहुत बढ़िया, नहीं तो यहां पहुंचो। ये कौन सा है? पन्ना, मोह का कुछ लिख रहे थे, दमोह, और ये सागर, ये छतरपुर। किसकी छत पे गिरा था पन्ना? किसकी? टीकम की छत पे। और उसने क्या बोला था, सबसे यंगेस्ट District कौन सा है? निवाड़ी, शाबाश शाबाश। चलो ये जो आंख है, इस मोर की आंख, ग्वालियर, शाबाश। अब देखो ये ग्वालियर के किले में कौन सा मंदिर था? शिव, शिवपुरी। और नहीं तो शिव जी गले, उन्होंने विष पिया हुआ था ना, तो इधर भी गले पे शिव आ जाएगा। चलो अच्छा बताओ, ये बताओ सबसे top most northern most District, मोर से मुरैना, शी मोर, और इसको भीड़ पसंद नहीं है, वेरी गुड। चलो अब थोड़ा यहाँ से बताओ मुझे, ये बताओ ये कौन सा District है? बिल्कुल बीच में से पूछ रही हूँ रैंडमली। यहाँ से आप नीमच से चालू हुए, नीमच के बाद आप मंदसौर आए, मंदसौर से रतलाम की गलियों में घूमते हुए कहाँ पहुंचे हो? कहाँ पहुंचे हो? महाकाल का मंदिर उज्जैन, ठीक है। और चलो लास्ट बता दो, ये बताओ, ये बताओ, ये सी हॉर्स जैसा शेप था, हाँ, तो यहाँ पे ये है नरसिंहपुर, नरसिंहपुर, और यहाँ पे ये सबसे बड़ा District कौन सा है? छिंदवाड़ा, छिंदवाड़ा। और नर्स ने चंद मिनट में इलाज करने के बाद क्या बोला था, कौन सा गाना गाओ? सयोनी, तो ये हो गया सियोनी, ठीक है। और ये जो आपको दिख रहा है थोड़ा पतंग जैसा शेप है ना, ये कौन सा है? बाला से बालाघाट, शाबाश। तो पकड़ में आ रही है चीजें, हाँ, कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम? ये, ये कौन सा है जल्दी बताओ, मैंने बताया था बड़ा सा, ये क्या है? हमने, अ, वो जो बंदा था जो भी आया है उसने क्या मन्नत मांगी थी, क्या क्या चाहिए? वास चाहिए, देवास, देवास, ठीक है। और क्या पूछें, और क्या पूछें, ये बता दो, ये, ये बताओ, ये शिवपुरी के बाद अशोकनगर, बहुत सारे अशोक के पेड़, और उनसे क्या होता है, कई गुना कम हो जाता है हमारा दुख, ठीक है। इसी तरह से अब खुद का टेस्ट लो। चलो ये भोंपू है, ये भोंपू किसका है, किसका भोंपू था? राजा जी का, तो राजगढ़, राजा, ये चारों बता दो, आपको सब याद हो रखा है, मैं थोड़ा थोड़ा पूछ रही हूँ सिर्फ। राजा से राय ली थी हमने, तो ये क्या है? सेहोर, राय से रायसेन। और क्या राय ली थी, क्या बताओ हमें, विधि बताओ, विदिशा, ठीक है। सो आई रियली होप आपने एंजॉय किया है। ये कटनी तो पूछ लिया ना मैंने आपसे, और क्या पूछें, और क्या पूछें, यहाँ कुछ बता दो, चलो लास्ट लास्ट पक्का लास्ट। um, ये बताइए, ये वाला District बताइए, सबसे वेस्टर्न मोस्ट भी है, गुजरात से लगे हुए दोनों बता दो, चलो दोनों बता दो, गुजरात से लगे हुए कौन से हैं ये, अ, जिले? सबसे ऊपर बुआ, कौन सी बुआ? झबुआ, और नीचे अली का राज, शाबाश। So with this boys and girls and जो भी इसको देख रहे हैं इस वीडियो को, I am sure आपको ये याद हो गया होगा एंड, uh, आपने खुद का टेस्ट भी ले लिया। एंड यहाँ मैंने क्या लिख रखा है, स्टे क्रिएटिव स्टे जीनियस। तो सिर्फ पढ़ाई करने का एक ही तरीका नहीं होता एकदम सीरियस होकर के बोरिंग तरीके से पढ़ो, नो, आपको अपनी क्रिएटिविटी नहीं छोड़नी है। ये जो आपको लगता है बचपने वाले तरीके हैं, यही बचपने वाले तरीके हैं जो आपके दिमाग को एक्टिव रखते हैं, अलर्ट रखते हैं। और जहाँ जहाँ आपको नॉर्मल तरीके से पढ़ाई करने में डिफिकल्टी आती है, आप ये एक्टिव तरीके अपना लीजिए, क्रिएटिव तरीके अपना लीजिए, और कई जगहों पे आप अपना ट्रेडिशनल मेथड अपना लीजिए। सबको साथ में लेते हुए पढ़िए। मुद्दे की बात यह है, पढ़ते रहिए और अपनी ये जो हंगर है पढ़ाई के टुवर्ड्स ये ख़त्म नहीं करनी है। जल्दी ही मिलेंगे दूसरे लेक्चर्स के साथ, geography, art and culture, Karan ji के, अ, वर्ल्ड geography, जो भी कुछ मैं पढ़ा रही हूँ उसके साथ में। तब तक के लिए take very good care of yourself और कमेंट में ज़रूर बताइएगा आंसर कर पाए या नहीं कर पाए, और, अ, अगर आंसर कर पाए हो तो दे दो। चलो बाय बाय।